और अचानक से सालों से BJP समर्थक BJP हेटर बन जाए तो समझो इस आग में हवा बाहर से फूकी जा रही है। आक्रोश है तो ठीक है, उसे बाद में दिखाइए। आज आप आक्रोशित होकर BJP को हरवा देंगे, कल को क्या होगा जब राहुल गांधी 15 अगस्त को लाल किले से भाषण दे रहे होंगे?
भाई साहब आपने ये क्या कह दिया है, मतलब कुछ तो सोच समझ के कहा होता। सबसे पहले एक्स पे ट्रेंड कर रहा था नो वोट फॉर BJP, उसके बाद से आस्क मोदी अंकल, और अभी जो है अरेस्ट मोदी। भाई कैसे, क्यों, आखिर ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया? मुझे तो ऐसा लग रहा है कि Modi Ji ने किसी को थप्पड़ मार दिया और उसने कहा अब तू देख, अब तू देख मैं क्या करता हूं। तो शायद लगता है मीडिया वालों से कोई पंगा वंगा हो गया है, किसी एक इंटरनल टीम में पंगा हो गया जो कि भाई अभी वो बसड़ पे बसड़ मचाया जा रहा है और एक के बाद एक चीज ऐसे आकर के पड़ रही है। कहते हैं ना जब वक्त बुरा चल रहा हो तो ऊंट पे बैठे बौने इंसान को भी कुत्ता काट जाता है, भाई वही वाला सीन चल रहा है, बिल्कुल भी समझ से बाहर है। जहां ये सारी चीज हो रही है वहीं पे कुछ लोग जो है कवर करने पे लगे हुए हैं, कवर करने पे लगे हुए अपने साहिल भाई ये कहते हुए कि भाई Rajput और BJP के बीच में जो भी मट भाव, हाँ मट भाव भेद वगैरह चल रहा है, उस चीज का फायदा कोई बीच वाला आदमी लेकर के जा रहा है। मतलब अभी BJP के जो सपोर्टर है उनको भी यकीन हो चुका है कि इस बार जो है कुर्सी जा सकती है। वैसे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक चीज क्लियर कर देना चाह रहा हूं कि यहाँ पे कभी भी दिमाग में ये सोचा नहीं जा रहा होगा, जितने भी अक्ल वाले लोग होंगे, थोड़े पढ़े लिखे लोग होंगे, वो बिल्कुल भी नहीं सोच रहे होंगे कि राहुल गांधी प्राइम मिनिस्टर बन जाएगा। भाई ऐसा मुझे तो कभी भी नहीं लगता है। और अभी अगर बात की जाए तो अभी भी कम से कम पांच से दस साल और थोड़ा मैच्योर होने की जरूरत है। पिछले दो तीन साल से कुछ अच्छा दिख रहा है, कुछ माइंडसेट लोगों के सामने में चेंज हुआ है, उनके कामों से, उनकी बातों से, उनकी जो भी लॉजिक वो बताते हैं, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत कह रहा हूं, बहुत ज्यादा नहीं। तो ये तो दिमाग से निकाल ही देना कि BJP को इसलिए लोग सपोर्ट नहीं कर रहे क्योंकि लोग राहुल गांधी को बैठाना चाह रहे हैं। और ये भाई साहब ने सपना तक देख लिया है कि सोचो लाल किला के ऊपर में पंद्रह अगस्त के दिन में राहुल गांधी शपथ ले रहा होगा तो कैसा लगेगा। अरे भाई पहले रिजल्ट आ जाने देते, उसके बाद से हार मान जाते तो भी समझ में आता, तुम तो पहले से ही हथियार डाल दिए भाई। इसीलिए कहते अंधभक्त और अनपढ़ होने से अच्छा है भाई थोड़ा कुछ दिमाग लगा और थोड़ा बहुत अगर पढ़ लिए होते ना भाई तो आज तुम्हारी दिशा और दशा कुछ और हो रही होती, किसी की चाटने की जरूरत नहीं हो रही होती। ये भाई साहब अचानक से Rajput समुदायों को जो है चाटने लग गए हैं कि नहीं नहीं वो अपने जगह पे एकदम सही है, लेकिन बस जो है ना गलत टाइम पे। अरे मुझे एक बात बताओ, जो भी जनता है वो अपनी आक्रोश कब दिखाती है? कब? अभी तुम अभी सत्ते में हो और तुमने जो भी कांड किया है वो तो वेट करेगी ना अगले इलेक्शन का कि तुम बेटा आओ वोट मांगने के लिए, फिर हम तुमको बताते हैं कैसे देते हैं रख करके। भाई दे रही है लोग अपने अपने हिसाब से, तो क्या प्रॉब्लम है भाई तुमको? हाँ तुम कह रहे हो कि ये सब तो बाद में भी हो सकता था। अरे तुम तो वही कह रहे हो यार, तुम्हारी गर्लफ्रेंड तुम्हारे सामने बैठी है, वो किसी मुद्दे को लेकर के बात कर रही है, तुम कह रहे हो अरे छोड़ो यार पहले ओयो हो करके आते फिर। अरे जब तुम ओयो हो ही आओगे तो फिर वो कौन सा तुम उसकी बात सुनने वाले हो भाई। सही टाइम पे, एकदम कड़क टाइम पे लोग जो है ना एक्शन लेते हैं कि भाई इस वक्त अगर अपना मुद्दा उठाए ना तो एकदम सही होने वाला रहेगा। तो भाई लोग जो है अपना आक्रोश दिखा रहे हैं। वैसे एक चीज नहीं समझ में आ रहा है, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, बैंगलोर, मतलब साउथ के साइड में यहाँ पे इनकी सरकार क्यों नहीं चल रही है, समझ रहे हो थोड़ा भाई। यहाँ पे जितने भी लोग हैं ना, पढ़े लिखे लोग हैं, इनको जो है ना सब समझ में आता है। काम तुमसे निकलवाएंगे लेकिन वोट उन्हीं को देंगे जिनको उन्हें देना है, जिनसे उनको फायदा वो उन्हीं को देंगे। क्योंकि आपका तो रूल है ना कि अगर आप हार गए तो आप सामने वाले पार्टी जो जीत गई है उसके जितने भी भाई लोग हैं खरीद करके अपने इसमें डालो, उसके ऐसे बोलो लो हम जीत गए। तो याद है ना एक बार हुआ था महाराष्ट्र में, सारे के सारे लोगों को लॉक कर दिया गया था इन्हीं इन्हीं लोगों के वजह से। इस भाई साहब ने सोचा कि इनके इस वीडियो से थोड़ा सा डैमेज कंट्रोल हो जाएगा, क्या पता जो है Rajput जितने भी लोग हैं वो लोग समुदाय लोग जो है इस बात को समझेंगे और जा करके वोट करेंगे। ऐसा मुझे होते हुए तो नहीं लग रहा है। बाय the way भाई साहब जो है लगता है सोशल मीडिया में जाके आंख बंद कर चुके हैं कि वो खरगोश बने हुए हैं जिनको अब कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, जिनका ये कहना है कि अरे तुम लोग जो है ना भड़काने का काम कर रहे हो। सर जी ये सारी चीज जो है ना सर ने सिखाया है, तो जो चीज आप पिछले दस साल से कर रहे हो लोग तो वही सीखेंगे ना। नफरत को फैलाओ, सही जगह पे जाके पिन मार दो, उसके बाद से हिंदू मुस्लिम खेलो। भाई साहब बड़ा बोले जा रहे हैं कि Rajput जो है अपने सम्मान के लिए सर कटवा भी सकते, सर काट भी सकते। ओहो क्या बात है, ये शहद जो झड़ रहे हैं ना भाई, ये समझ में आ रहा है क्या चल रहा है। और तो और इनको शायद नहीं दिख रहा है, जिस तरह से मैं कह रहा हूं कि ये खरगोश बन के बैठ गए हैं, इनको नहीं दिख रहा है कि अरेस्ट नरेंद्र मोदी क्यों चल रहा है। अभी जहां तक ये भाई साहब ने कहा कि भूल जाओ कि तुमको कोविड में वैक्सीन दिलवाया था, हाँ वही वैक्सीन जिसके बारे में अभी पोल खुल रहा है कि भाई खुला खुला जो है एक्सेप्ट किया गया है कोर्ट में कि हाँ इसके टेस्ट में ये निकल करके आया है कि जिन लोगों ने लिया है उनको ब्लड क्लॉट हो रहा है, खून जम रहे हैं, इसके अलावा और भी सारी चीजें प्रॉब्लम हो सकती है, इसके साइड इफेक्ट्स थे। लेकिन हमारे प्यारे प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि सबसे सस्ता और सबसे अच्छा वैक्सीन हम आपको दे रहे हैं। तो भाई Covishield तो भाई मैंने भी लगाया आठ सौ रुपए दे करके, अब उसका क्या, मरे नहीं ये किस्मत है। लेकिन सोच के देखो जिस तरीके से जिस हाई लेवल पे जाकर के झूठ बोलते हैं ना भाई, सीखना चाहिए। यही चीज जो है ना कॉर्पोरेट वर्ल्ड में यूज करो, जा करके बॉस को एकदम धड़ाके से बोलो कि सर मैंने ऐसा किया है, और उसके बाद से वो मान भी जाएंगे। तो भाई ये सारी चीज चल रही है, ये भाई सब अपने धुनकी में है, बीच में कहे जा रहे हैं कि लोगों को भड़काने का काम कर रहे हैं। और मैं फिर से कह रहा हूं, ये सारी चीज जितनी भी चीजें हो रही है, लोग, लोग इस चीज के लिए अभी नहीं पड़े हुए हैं कि कौन बैठेगा, लोग अभी इस चीज के लिए पड़े हुए हैं कि जो बैठा उसको कैसे भी उतारना है, भले से किसी को भी उठा करके बैठा दो उधर पे, लेकिन पहले इसको हटाओ। रीजन ये है कि रिसेंटली अभी जैसे सुप्रीम कोर्ट में गया था भाई, ये चीज के अपील किया गया था कि जो भी ईवीएम मशीन है उसके साथ में जो पर्ची आ रही है काउंटिंग दोनों की होनी चाहिए। देखो हाथ कंगन को आरसी किया, पढ़े लिखे को फारसी किया। अगर आपको लगता है कि ईवीएम से आप जीत सकते हो तो भाई उसको भी तो उसको भी तो आप काउंट कर सकते हो ना, लेकिन मना क्यों कर दिया गया? ये भाई साहब जब से आए ये सारी चीज को खरीद के बैठ चुके हैं भाई कि अब तो भाई हम ये सारी चीजें करेंगे, कोई हमारे खिलाफ कुछ नहीं बोल सकता। तुम किसके पास जाओगे, कहां तक जाओगे, जहां तुम्हारी आखिरी पहुंच होगी वो इंसान को हम खरीद के बैठेंगे। वरना सोचो इनको अभी छह साल के लिए बैन किया जा सकता था। जो जो स्पीच इन्होंने दिया है इलेक्शन कमीशन के लॉ के हिसाब से जो है, आप कभी भी धर्म के नाम पे, अपने सैनिक के नाम पे, और जितनी भी ऐसी चीजें होती है जिससे आप बहुत गलत तरह से चीजों को छोड़ रहे होते हो, लोगों के दिमाग में जो इंप्रेशन जा रहा होता है, वो सारी चीज तो कर ही रहे हैं ना, उसके बावजूद भी इनको कोई कुछ बोल रहा है नहीं बोल रहा है ना। इन सारी चीजों के बाद भी ये जीतेंगे, हाँ मैं शर्त लगा सकता हूं ये जीतेंगे। और ये मुझे एक चीज याद आ रहा है कि बहुत बीच में ट्रेंड चल रहा था कि जब विपक्ष सभी के साथ मिल जाए, गठबंधन करने के लिए तैयार हो जाए, पूरा देश तुम्हारे खिलाफ बोल रहा हो, तो समझ लो राजा ईमानदार है। वाह, ऐसी ईमानदारी को भाई 25 तोपों की सलामी। अच्छा, एक चीज और दिमाग में आ रहा है, कोई भी सरकार जब आती है तो वो अपनी चीजों को गिनवाती है कि हम क्या क्या करेंगे। इस बार में जो है कुछ अलग ही हो रहा है भाई साहब, सच्ची में ही is a trend setter. अपने जो पीएम साहब है ना, वो एकदम ट्रेंड सेटर है, नया नया ट्रेंड लेकर के आते हैं। हमेशा ये होता है कि हम ये करेंगे, अगले 5 साल में ये होगा, हम ये ये चीज देंगे, अब तक ये सुविधाएं हुई है, हमने ये प्रॉमिस किया था, उसमें से हमने इतना अचीव किया है, जो बाकी है वो भी करेंगे और आने वाले 5 साल में हम ये ये चीज करके देंगे। लेकिन अभी क्या चल रहा है, इसने ऐसा बोला था, ओ भाई क्या, क्या कर क्या रहे हो? अगर रिकॉल करने पे जनता आ गई, समझ रहे हो, रिकॉल करने पे अगर जनता आ गई तो भाई 2013 2014 के सारे क्लिप्स उठा करके देंगे और बोलेंगे भाई देखो। और किसी लड़के ने मस्त वीडियो में कहा था कि ये, ये सा-, अभी जो भी चीजें चल रही है ना, इसके बावजूद कुछ अंकल लोग बोलेंगे ए तुमको प्रॉब्लम क्या है, Modi Ji इतना अच्छा तो काम कर रहे हैं, पिछले 10 साल में कितना कुछ किया उन्होंने, 70 साल जो इन लोगों ने बिगाड़ा है उसको सुधारने के लिए थोड़ा तो वक्त चाहिए ना। उसके बाद से भाई साहब एक दलील देते हैं कि जब आपके घर में कोई काम वाली बाई आती है, आपका घर को साफ करती है और घर का अगर एक कोना अगर रह जाता, आप उसको कितना सुनाते हो, पैसे काटने तक की धमकी दे देते हो। अब वो अगर बोल दे आप लोगों ने इतनी सारी गंदगी मचाई है साहब, साफ करने में थोड़ा तो टाइम लगता है ना, कैसा लग जाएगा। आप उस गरीब नौकरानी का पैसा काट लोगे, उसको धमकी दोगे, रोज रोज उसको सुनाओगे, लेकिन वही चीज आपके साथ में रियल लाइफ में, आपके फ्यूचर के साथ, आपके आने वाले बच्चों के साथ में किया जा रहा है, आप उस पर कुछ नहीं बोलोगे, आप बोलोगे थोड़ा टाइम तो लगता है। लेकिन ये अंकल जो फ्री बैठे हुए हैं, जाकर के पार्क में लाफिंग क्लब चला रहे होते हैं और व्हाट्सएप में जाकर के सारी चीजें चेक कर रहे होते हैं, लेकिन उन्हीं अंकल लोगों का बैकग्राउंड चेक करने जाओगे तो पता चलेगा कि उनके जो बच्चे हैं वो जापान, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, यूके, इन सारे जगहों पे जा करके जॉब कर रहे होते हैं, वो वहां पे जॉब कर रहे होते हैं, लेकिन यहाँ पे नहीं आएंगे। और अगर, अगर अंकल में हिम्मत है तो वो अपने बच्चों को कहे Modi Ji ने बहुत अच्छा कर दिया India, वो सब छोड़ो, तुम इधर आओ, India में आके काम करो। लिख के दे सकता हूं इनके बच्चे मुंह पे मना कर देंगे, बोलेंगे तुमको जो करना है करो, मैं वापस नहीं आ रहा हूं। क्यों? क्योंकि मैं एक अच्छी लाइफस्टाइल जी रहा हूं। और जहां पे, जहां पे आप बुलाने की बात कर रहे हो वहां पे पहले आपस में तो पहले देख लो क्या चल रहा है नहीं चल रहा है, आपस में हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम चल रहा है। एक और सवाल उठाया तो उस लड़के ने सीधा कहा था कि अंकल आप मुझे बताओ क्या आपके पेरेंट्स ने कभी आपको ये चीज कहा था कि आप मुसलमान से बात मत करो, आप इस धर्म से बात मत करो, इन लोगों ने हम पे बहुत अत्याचार किया है, कभी हुआ था क्या? कभी ऐसा बोला था? नहीं बोला होगा। लेकिन अभी जो है, अभी आपको बताया जा रहा है कि आप खतरे में हो। जहां पे मेजोरिटी इतनी बड़ी है, जहां पे शेर का दिल लेकर के हम हिंदू लोग चलते हैं, उनको एक ऐसे कौम से, एक ऐसी कम्युनिटी से खतरा है जो कि सिर्फ इतनी सी है। <laughs> ओ भाई, मतलब उस बंदे ने कड़क कड़क एकदम वीडियो बनाया था, वो वीडियो मिस आउट हो गया, वरना मैं यहाँ पे लगा देता, और अगर मिलेगा तो मैं लगा भी दूंगा। सो, इतना तो समझ में आ गया है, ये तो तय है कि थोड़ा सा मतलब चार पिलर नहीं पर एक पिलर तो शायद सा हो जाएगा, लड़खड़ा जाएगा, जिसकी वजह से BJP सपोर्टर कह लो या फिर BJP कह लो पूरे तरह से हिले हुए हैं। ओवरऑल मुद्दा सिर्फ इतना है, मजा बहुत आ रहा है भाई, बहुत आ रहा है। हमारे पास में तो सरकार कोई भी आए, हम तो भाई वो सारी चीजें मांगेंगे जो हमें चाहिए होता है, और अगर वो आती है उसके भी मजे लिए जाएंगे। कोई ऐसी सरकार नहीं है जिसका कोई पास नहीं है, जिसने कभी झूठ ना बोला हो, जो कभी भी करप्शन पे ना गया हो, सबने किया हो। बस इस सरकार में इतना है कि ये भाई साहब खरीदना जानती है, हम्म मुझे भी खरीद लो, मैं बिक जाऊंगा, माँ कसम बीस पचास करोड़ दे देना बस। So that's it, that was my opinion. What's your take? आप क्या सोचते हो कमेंट करके बताओ। मुझे पता है बहुत सारे लोग जो है एग्री नहीं करेंगे, डिसएग्री कर जाएंगे, लेकिन यार कमेंट में जो भी अपनी विचारधारा है लिख करके जाना। यहां तक वीडियो देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो।